यूपी का मोहम्मदाबाद विलेज जो कि फिरोजाबाद के पास ही है, वहां से एक बहुत ही चौंकाने वाली घटना आई है। तिरपन वर्षीय sapna jain को उनके अपने ही घर में लगभग 35 साल तक जंजीरों में बांध के रखा गया। ये कहा गया कि उनकी दिमागी हालत ठीक नहीं है और उनके खुद के पिता ने उन्हें लगभग 35 साल तक जंजीरों से बांध के रखा। अभी कुछ समय पहले जब उनके फादर की डेथ हुई तो कुछ एनजीओ वर्कर्स उनके घर गए, उनकी इस हालत को देखा और पुलिस की सहायता से उन्हें रेस्क्यू किया। अभी आगरा के मेंटल ट्रॉमा हॉस्पिटल के अंदर उनका इलाज चल रहा है, उनकी हेल्थ केयर की जा रही है। अब देखिए, उनकी उम्र अभी लगभग तिरपन वर्ष है और लगभग 35 से 36 साल तक उनको कैप्टिविटी में रखा गया होगा। तो जिस टाइम उन्हें कैद करके रखा गया होगा उस समय उनकी उम्र क्या होगी? देखिए, जब आप 19 साल 20 साल के होते हैं तो इसके आने वाला जो समय होता है 30-35 साल का, यही वो टाइम होता है जब आप अपनी लाइफ में कई सारी चीजें करते हैं, आप अपना करियर बनाते हैं, अपनी फैमिली को आगे बढ़ाते हैं। पर इसी समय के अंदर उनको इस कैद में रखा गया और अब उनका इलाज चल रहा है। ये कहा गया कि उनकी दिमागी हालत ठीक नहीं थी, इसी कारण उन्हें इतने साल तक कैप्टिविटी के अंदर रखा गया। अब ये भारत का कोई पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी कई ऐसे केसेस आ चुके हैं, पर ऐसे केसेस पहले विदेशों में हुआ करते थे। यूएसए के अंदर कई केस होते थे। जैसे इसी साल का केस है कि एक फादर ने अपनी ही चार बेटियों को बेसमेंट के अंदर जंजीरों से बांध के रखा था। उसके बाद एक बेटी बाहर निकली, उसने पुलिस को बताया और इस तरीके से उन्हें रेस्क्यू किया गया। और भारत के अंदर भी इस तरह के मामले बढ़ते जा रहे हैं। कई बार ये देखा गया है कि विलेज के अंदर, गांव के अंदर अगर किसी व्यक्ति को मेंटली कोई समस्या है तो घर के अंदर ही उसे कैद कर लिया जाता है, उसका इलाज नहीं किया जाता है। यहां पर sapna jain के साथ भी यही हुआ। जब उनके फादर को कहा जाता था कि आप अपनी बेटी का इलाज करवाइए तो वो इस बात को मानते नहीं थे। वो लोगों से कहते थे कि आप अपना काम कीजिए। अगर इलाज कराया जाता तो अब तक वो ठीक हो गई होती, पर उनकी फादर के डेथ के बाद अब उन्हें रेस्क्यू किया गया है। अब यहां पर sapna jain के human rights का भी वायलेशन हुआ है, क्योंकि इतने साल तक अगर आप किसी को कैप्टिव करके रखते हैं, कैद करके रखते हैं, मतलब आप उस व्यक्ति के human rights का भी वायलेशन कर रहे हैं।
करेंगे।
पर सबसे पहले जानना जरूरी है कि human rights आखिरकार होते क्या है। उससे पहले अगर आप इस न्यूज को देखेंगे कि Uttar Pradesh chained woman freed after passing 36 years, 36 साल तक एक ही रूम में, एक ही कमरे में 36 साल गुजार दिए और उसके बाद अब उन्हें फ्री करवाया गया। अब उनकी उम्र तिरपन साल तो हो गई है, पता नहीं वो कब ठीक होगी और उसके बाद उनकी कितना जीवन बचा होगा। अब human rights क्या होते हैं, देखिए यहां पर हम फंडामेंटल राइट्स की बात नहीं कर रहे हैं, यहां पर हम बात कर रहे हैं human rights की। Human rights का मतलब होता है कि ऐसे अधिकार जो दुनिया में हर इंसान के पास होता है, चाहे फिर वो किसी भी कंट्री के अंदर पैदा हुआ हो, कोई कनाडा में पैदा हुआ है, अफ्रीका में पैदा हुआ है, यूएसए में पैदा हुआ है या इंडिया में पैदा हुआ है, हर व्यक्ति के पास कुछ बेसिक राइट्स होना जरूरी है जो कि दुनिया के हर ह्यूमन के पास होने ही चाहिए। जैसे जीने का अधिकार, किसी को आप अननेसेसरी पनिश नहीं कर सकते, किसी को बिना बात के आप मार नहीं सकते, और एक सबसे बड़ा अधिकार, आप किसी को गुलाम बना के नहीं रख सकते, किसी को कैद करके नहीं रख सकते। अब human rights की बात शुरू हुई कहां से? Human rights की बात शुरू होती है।
यूनाइटेड नेशंस के universal declaration of human rights से, यूडीएचआर से। यूनाइटेड नेशंस जिसके बारे में आपने सुना होगा, वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद पूरी दुनिया को ये जरूरत पड़ गई कि अब आगे से ऐसी कोई चीज नहीं होनी चाहिए कि दुनिया के देश आपस में लड़ें, तो क्यों ना एक संगठन बना लिया जाए। इसी संगठन के अंदर ह्यूमन राइट्स की बात भी उठी, क्योंकि जब कोई देश किसी दूसरे देश पे कब्जा जमा लेता था तो वो वहां के लोगों के साथ बड़ा ही अनह्यूमन बिहेवियर करता था, लोगों को बुरी तरीके से ट्रीट करता था। इसीलिए इस बात की जरूरत महसूस हुई कि कुछ ऐसे नियम बनाना जरूरी है जो कि पूरी दुनिया के ऊपर लागू हो और दुनिया के हर व्यक्ति के साथ एक जैसा ट्रीटमेंट किया जाए। इसी को लेकर यहां पर सबसे पहली बार 1946 के अंदर यूनाइटेड नेशंस कमीशन के अंदर ह्यूमन राइट का एक ड्राफ्ट पब्लिश किया गया। ड्राफ्ट का मतलब होता है एक डॉक्यूमेंट पब्लिश किया गया, उसके अंदर कुछ नियम थे कि दुनिया के सारे लोगों को यह अधिकार प्राप्त होंगे, और फाइनली यूनाइटेड नेशंस ने इसे एक्सेप्ट कर लिया। इस ड्राफ्ट का नाम था universal declaration of human rights, इसका नाम था।
U N
तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इस ड्राफ्ट को एक्सेप्ट कर लिया दिसंबर 10 1948 के अंदर पेरिस के अंदर। अब ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिस दिन इस ड्राफ्ट को एक्सेप्ट कर लिया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने, उसी दिन को हम वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे के नाम से सेलिब्रेट करते हैं। डे याद रखिएगा दिसंबर 10, दिसंबर 10 1948 को। इसके बाद इसमें टोटल 30 आर्टिकल्स हैं और 30 आर्टिकल्स आप ऐसा मानिए कि 30 अलग-अलग नियम है कि दुनिया में कोई व्यक्ति कहीं भी हो उसके पास ये सारे अधिकार होंगे ही। पर इस टाइम जब इसे एक्सेप्ट कर लिया गया था तो उसके बाद भी दुनिया के हर देश के अंदर ये लीगल, लीगलाइज नहीं हुए थे। ऐसा नहीं था कि हर देश को इसे मानना ही होगा। आगे चीजें होती गई, फिर दुनिया के कई देशों ने अपने अपने ह्यूमन राइट्स कमीशन को स्टैब्लिश किया। दुनिया के कई देशों के अंदर अलग-अलग एनजीओज ह्यूमन राइट्स को लेकर काम कर रहे हैं। भारत के अंदर भी हमारा नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। अब एक सवाल आता है कि हमारे देश में ऐसा कौन सा कमीशन है जो ह्यूमन राइट्स के वायलेशन को रोकता है? तो इसका जवाब है national human rights commission NHRC, जिसे 1993 के अंदर फॉर्म किया गया था। देखिए, अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन आने के चांसेस हमेशा से बने होते हैं। पेरिस प्रिंसिपल के बाद इसे सेट किया गया था। अब ये पेरिस प्रिंसिपल क्या होता है? देखिए, 1991 के अंदर यूनाइटेड नेशंस के जितने भी देश हैं वो आपस में मिले और उन्होंने तय करा कि अपने अपने देश के अंदर वो कई इंस्टीट्यूशंस को खोलेंगे या किसी कमीशन को एस्टेब्लिश करेंगे जो कि देश के अंदर अगर किसी भी व्यक्ति के मानव अधिकारों का हनन हो रहा है तो उसके मानव अधिकारों की रक्षा करेगा, साथ ही साथ एक्शन भी लेगा।
करने के लिए।
और इसके, इसके बाद हमने 1993 में पार्लियामेंट से एक एक्ट पास करवाया। वो एक्ट था the protection of human right act, जो कि 1993 में पास हुआ पार्लियामेंट से, और इसी एक्ट के तहत 1993 में ही नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की स्थापना की गई। एनएचआरसी एक स्टैट्यूटरी बॉडी। अब स्टैट्यूटरी बॉडी का क्या मतलब होता है? स्टैट्यूटरी बॉडी का मतलब यह होता है कि पार्लियामेंट से एक एक्ट पास हुआ और उस एक्ट के तहत, उस कानून के तहत इस ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश किया गया। जैसे हमारे देश में कुछ बॉडी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं, जैसे UPSC, union public service commission.
अब यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में जो लेख है वो संविधान के अंदर ही है कि उसके चेयरमैन की नियुक्ति कैसे की जाएगी, कितने मेंबर्स होंगे, ये सारी चीजें संविधान में ही है। बट संविधान के बाहर भी अगर आपको किसी ऑर्गेनाइजेशन को सेटअप करना है जो कि भारत सरकार की ऑर्गेनाइजेशन है, तो पार्लियामेंट के थ्रू एक एक्ट को पास किया जाता है और उस एक्ट के तहत फिर इस तरह की बॉडीज को सेटअप किया जाता है। और ऐसी जितनी भी बॉडीज होती है जो कि किसी एक्ट के थ्रू सेटअप की गई है, वो सारी बॉडीज होती है स्टैट्यूटरी बॉडी, याद रखिएगा। इस कमीशन के अंदर लगभग दो बार अभी तक अमेंडमेंट्स हो चुके हैं, एक 2006 के अंदर हुआ था, एक 2019 के अंदर हुआ था। 2019 का जो अमेंडमेंट था वो टेन्योर को लेकर था, मतलब कितने टाइम तक इसके मेंबर्स रहेंगे इस कमीशन के अंदर। पहले टाइम 5 साल था, अभी 2019 के बाद इसे 3 साल कर दिया गया है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। अब इस पूरे कमीशन के अंदर जो सबसे बड़े इसके हेड होते हैं वो इसके चेयरमैन होते हैं। एक मल्टी मेंबर बॉडी है, काफी सारे मेंबर्स होते हैं, पर इसके हेड एक चेयरमैन होते हैं। इसके चेयरमैन बनने के लिए जो क्वालिफिकेशंस है वो इस तरह की है कि या तो कोई व्यक्ति भारत का चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहा हो या सुप्रीम कोर्ट का जज रहा हो, ऐसा ही कोई व्यक्ति नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का चेयरपर्सन बन सकता है जो कि इसका हेड होता है। अब इसके मेंबर्स को और इसके हेड को, मतलब चेयरपर्सन को कौन चुनता है, तो 6 मेंबर्स की कमेटी होती है जिसमें प्राइम मिनिस्टर होते हैं इस कमेटी के चेयरमैन, इसके बाद स्पीकर ऑफ लोकसभा होते हैं, यूनियन होम मिनिस्टर्स होते हैं, डिप्टी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा होते हैं, साथ ही साथ leaders of opposition in the both house, मतलब राज्यसभा और लोकसभा दोनों के जो लीडर ऑफ अपोजिशन है वो भी होते हैं। और ये सब मिलके तय करते हैं कि कौन इसका मेंबर बनेगा और कौन इसका चेयरमैन बनेगा। इसके जो मेंबर्स का कार्यकाल होता है और चेयरमैन के भाई कार्यकाल यहां पर 3 साल तक का होता है। मैंने अभी आपको बताया कि 2019 में अमेंडमेंट किया गया था, उससे पहले 5 साल था, पर 2019 के बाद इसे 3 साल कर दिया गया। और जो एज होती है मैक्सिमम एज वो होती है 70 साल। इन दोनों में से जो भी पहले हो जाए, या तो वो 3 साल कंप्लीट कर लेंगे या उनकी 70 साल हो गई है, दोनों में से जो भी पहले हो जाएगा उससे ही इनका टेन्योर माना जाएगा, उसे ही इसका टेन्योर, अ, कंसिडर किया जाएगा। तो ये पूरा चीजें इसके अंदर रहती है। हमारे देश में भी मानव अधिकारों को लेकर कानून काफी कड़े हैं और नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन हर बात में नजर बनाए रखता है। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के साथ साथ राज्यों के अंदर भी स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन भी होते हैं, जो कि राज्यों के अंदर ये देखते हैं कि कहीं वहां पर तो मानव अधिकारों का हनन नहीं हो रहा है। तो ये पूरा मामला था और इसी तरीके के मामले आगे ना आए इसको लेकर भी एनएचआरसी हमेशा काम करता रहता है। चलिए मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं। आप सभी अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।